बिहार विधानसभा के दो सीटों पर हुए उपचुनाव में आरजेडी की हुई हार के बाद आरजेडी सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav, राबड़ी देवी, तेजस्वी यादव सहित मीसा भारती कल देर शाम दिल्ली रवाना हो गए। एयर इंडिया के विमान से लालू परिवार दिल्ली पहुँचा और वजह बताई गई कि Lalu Prasad Yadav की तबीयत अचानक बिगड़ गई। Lalu Prasad Yadav ने खुद ही पटना एयरपोर्ट पर पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा था कि उनकी तबीयत अचानक बिगड़ गई है, इलाज के लिए दिल्ली जा रहे हैं। आपको बता दें कि राजद सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav विधानसभा के दो सीटों पर होने वाले उपचुनाव से ठीक पहले पटना पहुँचे थे और इसके बाद लालू ने बिहार में दो जगहों पर विशाल जनसभा को संबोधित भी किया था। तारापुर और कुशेश्वर स्थान विधानसभा क्षेत्र के इलाके में जाकर लालू ने जनसभा कर आरजेडी कैंडिडेट के लिए वोट भी मांगी थी, लेकिन दोनों सीटों पर आरजेडी को हार मिली। इसके बाद Lalu Prasad Yadav कल देर शाम दिल्ली रवाना हो गए। इस बीच केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतों की मार झेल रही जनता को बड़ी राहत दी है। बुधवार को केंद्र सरकार ने आम लोगों को राहत देने के लिए पेट्रोल और डीजल पर लगने वाले उत्पाद शुल्क में कटौती कर दी है। मोदी सरकार के इस फैसले पर Lalu Prasad Yadav ने अपनी प्रतिक्रिया दी। लालू यादव ने कहा कि सरकार कुछ दिन बाद फिर से पेट्रोल और डीजल के दाम को बढ़ा देगी। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार के पेट्रोल और डीजल पर लगने वाले उत्पाद शुल्क में कटौती के फैसले को Lalu Prasad Yadav ने नाटक करार दिया है। Lalu Prasad Yadav ने केंद्र सरकार से मांग की है कि पेट्रोल और डीजल की कीमतों में पचास रुपए की कमी होनी चाहिए। इसके साथ ही आरजेडी सुप्रीमो ने यह भी कहा कि सरकार के इस फैसले से आम जनता को कोई राहत नहीं मिली। आगामी विधानसभा चुनाव के बाद पेट्रोल और डीजल के दाम को फिर से बढ़ा देगी। राजद सुप्रीमो ने कहा कि यूपी चुनाव को लेकर केंद्र सरकार ने पेट्रोल और डीजल के कीमतों में कमी की है। जैसे ही चुनाव खत्म होंगे, इसके बाद सरकार कीमत Petrol-Diesel की फिर से बढ़ा देगी। Lalu Prasad Yadav इससे पहले भी लगातार ट्वीट के जरिए महँगाई को लेकर केंद्र सरकार पर हमलावर रहे हैं। आरजेडी सुप्रीमो ने बीते दिनों ट्वीट करते हुए सरसों तेल की कीमत पर सरकार को घेरने की कोशिश की थी। उन्होंने तंज कसते हुए सरसों तेल की कीमत के बारे में पूछा था। इसके साथ ही उन्होंने यह भी लिखा था कि अभी रुकिए, कृषि कानून का विपरीत असर आने वाले कुछ वर्षों में समझ में आएगा। आपको बता दें कि बिहार विधानसभा उपचुनाव में दोनों सीटों पर आरजेडी के हार के बाद बुधवार को Lalu Prasad Yadav अचानक दिल्ली के लिए रवाना हो गए। इस दौरान लालू यादव के तरफ से कहा गया कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, इलाज के लिए दिल्ली जा रहे हैं। आरजेडी सुप्रीमो ने दिल्ली पहुँचते ही Petrol-Diesel के कीमतों में हुई कटौती को लेकर केंद्र सरकार पर निशाना साधा और मांग किया कि कम से कम पचास रुपए तक कीमत कमी की जाए। Bureau report, today Bihar news.